Hello फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31Tech में। तो फ्रेंड्स, आपको तो पता ही है कि shorts monetization आने के बाद यूट्यूब पर शॉर्ट्स के चैनल बहुत ज़्यादा हो गए हैं। हर कोई शॉर्ट्स बना के उससे पैसे कमाना चाहता है एड्स के थ्रू, लेकिन आप यहाँ पे एक चीज़ को इग्नोर कर रहे हैं और वो हैं यूट्यूब के जो shorts monetization के रूल्स हैं, उनको अगर आप फॉलो नहीं कर रहे हैं और आप कुछ भी शॉर्ट्स बना के यूट्यूब पर डाल रहे हैं तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको किस तरीके के शॉर्ट्स नहीं बनाने चाहिए। अगर आप ऐसे शॉर्ट्स बनाएंगे तो आपका जो चैनल है वो Monetize ही नहीं होगा और आप उससे एड्स के थ्रू अर्निंग ही नहीं कर पाएंगे। तो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी YouTube पर शॉर्ट्स बना के पैसे कमाना चाहते हैं और YouTube पर शॉर्ट्स वीडियो बना बना के डाल रहे हैं तो आपको मैं सबसे पहले इसके रूल्स बता देता हूं। जैसे आपकी लॉन्ग वीडियो का जो चैनल होता था उस पर जो कम्युनिटी गाइडलाइंस स्ट्राइक आती थी, वैसे ही अगर आप यहां पे भी कम्युनिटी गाइडलाइंस को फॉलो नहीं करेंगे शॉर्ट्स चैनल पे भी, तो आपकी शॉर्ट्स वीडियो के ऊपर भी कम्युनिटी गाइडलाइंस स्ट्राइक आ सकती है। और अगर आपके चैनल के ऊपर कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक आती है तो उससे आपको काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको इसकी कम्युनिटी गाइडलाइंस का पालन करना है। और अब बात करते हैं इसके म्यूज़िक के बारे में। जो आप शॉर्ट वीडियो में म्यूज़िक यूज़ करते हैं, अगर आप कहीं से भी म्यूज़िक उठा के इसमें डालेंगे तो आपके जो वीडियो है उसके ऊपर कॉपीराइट क्लेम आ जाएगा और उससे आप जिस जितनी भी अर्निंग करेंगे वो सारी की सारी अर्निंग उस म्यूज़िक कंपनी वाले ओनर को जाएगी जिसका आपने म्यूज़िक यूज़ किया है। तो आपको किसी भी बाहर का म्यूज़िक इसमें यूज़ नहीं करना अपनी शॉर्ट्स वीडियो को बनाते टाइम। अगर आप करेंगे तो उससे आप रिवेन्यू नहीं कमा पाएंगे। आप यूट्यूब से जो म्यूज़िक है यूट्यूब में, आप उस म्यूज़िक को लेके अगर अपनी वीडियो बनाते हैं तो आप उससे अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। तो आपको इस म्यूज़िक का भी आपको ध्यान रखना है। अब अगर आप किसी और की रील्स या किसी और प्लेटफॉर्म की, मान लीजिए आप फेसबुक, इंस्टाग्राम या किसी भी सोशल प्लेटफॉर्म या कहीं से भी आप किसी और रील्स को उठाकर अपने यूट्यूब पर डाल देते हैं तो वैसे चैनल भी आपके Monetize नहीं होंगे, क्योंकि उसमें रीयूज्ड कंटेंट की आपको प्रॉब्लम आएगी, जिसकी वजह से आपका चैनल Monetize नहीं होगा शॉर्ट्स का, और आप काफ़ी ज़्यादा परेशान भी हो सकते हैं। तो आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि आपको किसी की भी वीडियो कॉपी करके यहाँ पर नहीं डालनी है। और मान लीजिए अगर आप किसी बड़े क्रिएटर की वीडियो, आप सोचते हैं कि मान लीजिए किसी की पाँच छः मिनट की बड़े क्रिएटर की वीडियो है और आप उसमें से तीस चालीस सेकंड को कट करके उसकी शॉर्ट वीडियो बना के अपने शॉर्ट चैनल पे अपलोड कर देंगे, तो आपको एक चीज़ मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि वो जो बड़ा क्रिएटर है वो आपको कॉपीराइट स्ट्राइक दे सकता है और हो सकता है वो ना भी दे, लेकिन अगर उसने दी तो आपका चैनल जो है वो मुश्किलों में आ जाएगा। अगर तीन स्ट्राइक के बाद आपको भी पता है कि आपका चैनल रिमूव हो सकता है। आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है, आपको किसी का भी कंटेंट कॉपी नहीं करना है।
अगर आप किसी का कंटेंट कॉपी करते हैं किसी भी बड़े क्रिएटर का, तो हो सकता है वो आपको कॉपीराइट स्ट्राइक दे दे। तो आपको इन चीज़ों से बचना है। ओरिजिनल कंटेंट बनाएं, अपने शॉर्ट्स के ओरिजिनल क्रिएटिव कंटेंट बनाएं, अपने ओरिजिनल कंटेंट पे ही फोकस रखें और मेहनत करें और अच्छे अच्छे शॉर्ट्स बनाएं, खुद कैप्चर करें, यूट्यूब म्यूज़िक को यूज़ करें और अपने शॉर्ट्स को वायरल होने से आपके कोई नहीं रोक सकता और आप उससे अच्छे खासे पैसे भी कमा पाएंगे। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अब अच्छे से समझ में आ गई होगी और आपको पता लग गया होगा कि आपको किस तरीके के शॉर्ट्स बनाने चाहिए और किस तरीके के नहीं बनाने चाहिए। और अगर आप इस तरीके के शॉर्ट्स बनाओगे, गलत तरीके से बनाओगे, तो आपका चैनल Monetize नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.